नेक्स्ट क्वेश्चन 2015 का सवाल है। Question says one mole of an ideal diatomic gas undergoes a transition from A to B along the path AB as shown in the figure. सवाल है the change in internal energy of the gas during the transition is, और अपने को चार ऑप्शन दे रखे हैं, 20 joule, 20 kilo joule, minus twelve kilo joule या फिर आपका माइनस ट्वेंटी किलो जूल। नाउ सवाल सिंपल है, सवाल कुछ इस प्रकार है कि ये अपने को पीवी ग्राफ दिया हुआ है कि ये P है और ये V है। इस जगह से ये आपका कोई पॉइंट A है, यहाँ से आपने ट्रांजिशन किया है A लोकेशन से B लोकेशन पे, ठीक है। पहले डेटा लिख लेते हैं, ग्राफ मैं आपके लिए बना रहा हूँ। सो, यहाँ पे आपका प्रेशर जो चेंज हो रहा है वो है 5 से 2, और वॉल्यूम जो चेंज हो रहा है आपका, जो वॉल्यूम एक्सपेंड हो रहा है वो है 4 से 6। ऑलराइट, ये 4 से 6 आपका ये एक्सपेंशन हुआ है। अगेन इस प्रोसेस को ध्यान रखना, ये आपका कोई स्टैंडर्ड प्रोसेस नहीं है। अगर ये पीवी ग्राफ बनाया आइसोथर्मल होता तो ये आपका हाइपर हाइपरबोला आता, ठीक है। तो ये स्ट्रेट लाइन है, तो ये कोई स्टैंडर्ड प्रोसेस है नहीं यहाँ पे। ना अपने को ये बात पता है कि डेल्टा यू की जब हम बात करते हैं तो डेल्टा यू उसको लिखते हैं हम one by two F N R delta T, ठीक है। और इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे हाफ, अच्छा diatomic gas है तो diatomic gas के लिए एफ की जो वैल्यू है वो अपनी हो जाएगी five, so half multiplied by five multiplied by N R. अच्छा यहाँ पे लिखेंगे हम delta two, delta T, delta T के लिए लिखेंगे T two minus T one. T two T one की अपने को डायरेक्ट वैल्यू दे नहीं रखी है, सो इसके लिए हमें थोड़ी सी जुगत लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे P V is equal to N R T which implies temperature is equal to P V divided by N R. Alright, ये आपका टेम्परेचर आएगा। सो ये वैल्यू हो जाएगी हाफ, uh, इसको फाइव बाई टू लिख लेते हैं, मल्टीप्लाइड बाय एन आर और टेम्परेचर टी टू, उसके लिए हम लिखेंगे टी, अच्छा इसको टू कह लेते हैं, तो ये आपका P B, P B multiplied by V B divided by N R minus P A V A divided by N R. Alright, so N और आर, एन आर तो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, बस हमें यहाँ पे पी बी और प्रेशर वॉल्यूम की वैल्यू रखनी है, ठीक है। सो ये अपना वैल्यू आ गई five by two multiplied by P B और पी ए वी को मल्टीप्लाई करना है। सो यहाँ पे प्रेशर 2 है और आपका वॉल्यूम 6 है, तो ये आ गया प्रेशर 2 है। सो टू इंटू सिक्स माइनस यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो प्रेशर है वो आपका 5 है और वॉल्यूम आपका 4 है। सो फाइव इंटू फोर ये वैल्यू हो गई, बस ये आंसर दे देगा अपने को। सो अपने जो डेल्टा यू की वैल्यू आई वो हो गई फाइव बाय टू मल्टीप्लाइड बाय ये बनेगा आपका टू इंटू सिक्स यानी कि ट्वेल्व, और उसमें से आप माइनस करेंगे एट, यानी कि सॉरी वो उसमें माइनस करेंगे ट्वेंटी यानी कि वैल्यू आएगी माइनस एट और इसकी वैल्यू हो गई माइनस ट्वेंटी। अब इसकी एक बार यूनिट देख लेते हैं। यहाँ जो हमने मिस किया है वो ये है कि प्रेशर आपका यहाँ पे किलो पास्कल में दिया हुआ था, ठीक है। सो ये मतलब आपका टेन टू दी पावर थ्री से और मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो आपकी डेल्टा यू की वैल्यू हो गई माइनस ट्वेंटी किलो जूल, यानी कि option number D would be the right answer.